बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं मोहम्मद सईदुद्दीन नांदेड़ महाराष्ट्र से आज आपके सामने एक नई टॉपिक और एक नए वीडियो को लेकर हाजिर हूँ। नाज़रीन, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाली नई वीडियो आपको पहले पहुंच जाए। तो नाज़रीन, आज की जो टॉपिक है वो ayurveda यूनानी की मशहूर दवा है और ये दवा से को बनाने वाले जो हुक्मा थे, ये तीन चीज़ों को एक जगह जमा कर कर दिया, जिसकी वजह से इसका नाम triphala और तीन फल रख दिया गया। तो नाज़रीन, ये इसको तीन फल भी कहते हैं और इसके फ़ायदे तो इतने हैं कि ये बहुत ही कमाल चीज़ है। ये कुदरत का इंसानों पे एक अनमोल तोहफ़ा है। ये इंसान के जिस्म को एक्टिवेट कर देती है, यानी तीन भी चीज़ों पे ये काम करती है, जैसा आसाबी, उज़लाती और गुद्दी, ये तीनों यूनिट पे भी वो अपना काम करती है। और ये एक बूस्टर भी कहते हैं इसको, ये आपके अंदर चुस्ती और फुर्ती ला लेती है। तो ये बहुत रिसर्च के बाद जो है सो एक मशहूर दवा है, जो आज भी मार्केट में जो है सो बहुत से लोग जो है सो इसको triphala के नाम से बेचते हैं। ज़्यादातर ये कब्ज़ के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन इसका जो मेन जो फ़ायदा है इंसान के लिए चुस्ती फुर्ती लाने वाला फ़ायदा है। और ये इसके इस्तेमाल दो तीन तरीक़े से है, तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा तो समझ में आ जाएगा। ये जो triphala जो है तीन फल, इसको अपने हमदर्द के जो हकीम साहब है जालीनूस, उन्होंने भी इसी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके उसमें कुछ और चीज़ें ऐड करे हैं। तो उन्होंने हकीम साहब ये इसके बारे में माजून जालीनूस बनाए हैं। तो नाज़रीन, ये जो तीन चीज़ें हैं जिसमें हलीला, बलीला और आमला है, और इसको ये भी कहते हैं हेड़ा, बेहड़ा, आमला।
तो ये तीनों चीज़ें हैं। अगर इसका इस्तेमाल करने से विटामिन ई का भी काम करता है ये, और दिमाग को बूस्ट करता है ये, यानी दिमाग के लिए बहुत ही मुफीद है ये, दिल के लिए भी बहुत मुफीद है ये। वैसे कुदरत की बनाए वाली हर चीज़ ही मुफीद है। तो नाज़रीन, इसका इस्तेमाल जो आपको अगर करना है तो ये जब भी बंसारी या दवा साज की दुकान पे से ख़रीदेंगे तो अच्छी चीज़ देख के लेना है ये, एकदम जो सख्त जो रहता है वो देख के लेना है। जो भुरभुरा हो गया वो कुछ काम का नहीं है। वो क्यों बोले तो सिर्फ मेन मेन चीज़ उसकी कीड़े खा लेते हैं। तो ये जब भी ख़रीदें तो इसको अच्छा चेक कर कर ख़रीदें और ये ख़ुद बनाकर खाए तो अच्छा फ़ायदा है। कंपनी की दवाओं से तो अच्छा ख़ुद बनाकर खाना अच्छा रहता है। तो नाज़रीन, इसकी तरतीब ये है, तीनों अज्जाओं को बराबर लेना है। जो खाली ऐसे ही खाना चाहते हैं जिस्म में ताकत के लिए, फुर्ती के लिए, चुस्ती के लिए और दिमाग को अच्छा तेज़ करने के लिए, ये छः साल के नीचे के बच्चों को नहीं देना है ये चीज़। तो नाज़रीन, और ये जो आंवला होता है ये काफ़ी सख्त होता है। इसके जब सीज़न चलता है, इसके सीज़न के टाइम पर ही उसको कच्चे आंवले लेकर उसको जो खोपरे की घसने की जो आती है उससे घस के थोड़ा धूप में सुखा देना है और एक दो तीन दिन में वो सूख जाता है तो उसका पाउडर आसानी से बन जाता है और फ्रेश और अच्छा मुफीद हो जाता है। ये आंवला जो ऐसा करने से हड्डियों को भी बहुत ताकत देता है, ये बुढ़ापा भी जल्दी नहीं लाता है। ये आंवला के तो बहुत फ़ायदे हैं, लेकिन हम हम तीनों को यूज़ करने वाले हैं। तो इस तरीके से आंवला कच्चा ले लेना है और वो दोनों हलीला और बलीला वो बंसारी के पास से अच्छी क्वालिटी का देख के ला लेना है और इसका अच्छा बारीक तरीन पाउडर बनाना है। अगर आपको अच्छा इससे फ़ायदा होना तो इसका पाउडर जितना बारीक रहेगा उतना आपको असर करेगा वो, नहीं तो मोटा मोटा अगर पीस देंगे तो वो हाथों में से निकल के बाहर फेंक देगा, वो कोई काम का नहीं है, पैसों का नुकसान हो जाएगा। तो नाज़रीन, ये जो है सो कोई भी खाली ऐसे ही खाना है तो खा सकते हैं, जिस्म में चुस्ती फुर्ती के लिए ये पाउडर घर में बना बनाया हुआ रहना भी बहुत अच्छा है, मुफीद है। और दूसरा नाज़रीन, जिसको कब्ज़ का मसला है, जिसको बाथरूम बरोबर नहीं आता, जिसको बवासीर थोड़ा सा बादी बवासीर है नॉर्मल, यानी उसको सिर्फ बाथरूम मोशन साफ़ नहीं होता, तकलीफ़ होती है। तो वैसे लोग जो है सो इसका पाउडर अच्छी तरीके से बारीक बना लेंगे, गुठलियों को फेंक देंगे उसके, और उसके अंदर एक पचास पचास ग्राम ले लिए तीनों अज्जा, और उसके अंदर एक दो चमचे देसी असली घी, अगर गाय का हो तो अच्छा है, नहीं तो भैंस का ले लिए तो भी चल जाएगा। तो ये पाउडर बना के बारीक कपड़े से छान के उसके अंदर दो चमचे ये घी हाँ एक प्लेट में डालकर अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो ये दवा तैयार हो चुकी है। तो ये रात में खाने के एक घंटे के बाद एक चम्मच नीम गर्म पानी से या नीम गर्म दूध से लेना है। तो ये सुबह में जो है सो मोशंस वगैरह भी साफ़ आ जाएंगे और बवासीर का मसला और क़ब्ज़ का मसला भी किसी हद तक दूर हो जाएगा। तो नाज़रीन, अगर कोई ये नहीं ले सकते तो वो लोग ये हमदर्द की जो हकीम साहब है माजून जालीनूस, वो भी अगर इसका इस्तेमाल करे तो उसके अंदर भी यही फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन, ये आज का वीडियो जो था तीन फल के बारे में, अगर आपको हमारे वीडियो से किसी को कोई फ़ायदा हुआ है तो आप कमेंट में भी आप हमको बता सकते हैं, हमने आपके इस नुस्खे से ये फ़ायदा उठाया है। तो नाज़रीन, और आपसे ये भी गुजारिश है कि आप वीडियो को शेयर भी करिए ताकि लोग देखें तो उससे फ़ायदा उठाएं। तो आज का फिर हम नाज़रीन मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के साथ।